जयपुर शहर में इस भीषण गर्मी के दौरान बिजली कटौती और पानी की कम प्रेशर से सप्लाई में लोगों को भारी परेशान कर दिया है। जलदाय विभाग ने इस समस्या को हल करने के लिए कंट्रोल रूम के नंबर जारी किए हैं, जिन पर लोग अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। जयपुर में प्रतिदिन 700 एमएलडी से ज्यादा पानी की सप्लाई के बावजूद लोगों को टैंकर मंगवाने पड़ रहे हैं। जलदाय विभाग ने लोगों की शिकायतों को सुनने के लिए और समाधान के लिए नंबर जारी कर दिए हैं। जयपुर शहर के जगतपुरा, प्रतापनगर, सांगानेर, वाटिका रोड, जवाहर नगर, झोटवाड़ा, मुरलीपुरा, हरमाड़ा, जयसिंहखोर और आगरा रोड जैसे क्षेत्रों में पानी की समस्या सबसे ज्यादा है। स्थानीय लोगों का कहना है कि पानी कम प्रेशर से आ रहा है और सुबह और शाम के समय अघोषित बिजली कटौती के कारण सप्लाई कई बार 10 से 15 मिनट तक रुक जाती है। शहर में पानी की टैंकरों की मांग बढ़ गई है और टैंकर संचालक 500 रुपए तक वसूल रहे हैं। एक टैंकर में 5000 लीटर के बजाय 3500 से 4000 लीटर ही पानी सप्लाई किया जा रहा है। इस कारण लोगों को मजबूरन टैंकर मंगवाना पड़ रहा है। जानकारों के अनुसार प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 135 से 140 लीटर पानी की उपलब्धता होनी चाहिए, लेकिन वर्तमान में प्रति व्यक्ति 100 लीटर से भी कम पानी की सप्लाई हो रही है। जयपुर की 40 लाख आबादी को कुल 700 एमएलडी यानी करीब 70 करोड़ लीटर पेयजल सप्लाई प्रतिदिन हो रहा है, जिसमें बीसलपुर से 532 एमएलडी और सरकारी ट्यूबवेलों से 170 एमएलडी पानी की सप्लाई शामिल है।